चलिए सभी को good morning, good morning. Audio video clear है? हाँ जी, ऑडियो वीडियो सबको क्लियर है, एक बार कमेंट करके बताइएगा। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को ऑडियो वीडियो क्लियर है? राधे राधे, एक बार कमेंट करके बताइएगा। चलिए स्टार्ट करें हम लोग। चलिए आज की सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का नए नए न्यूज हमारे क्या है। एक बार कमेंट करके बताइएगा। हाँ जी, भूरेलाल जी, करिश्मा जी, सुरेश जी, अनिता जी, सभी को good morning, good morning. Audio video सबको क्लियर है, एक बार कमेंट करके। हाँ जी, ऑल क्लियर अविनाश जी। चलिए शुरू करें। हाँ जी, चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं current affairs का, जो हमारे पास नए सेशन को हम लेके चल रहे हैं। तो देखिए current affairs की अगर हम बात करें, सबसे फर्स्ट हमारा कंप्यूटर का ऑलरेडी क्लासेस चल रहा है शाम का। शाम की सारी लाइव क्लासेस आप लोग बिल्कुल लिया करिए। और लाइव क्लासेस में हमारा चाहे प्रबंधन का हो, चाहे हमारे कंप्यूटर अवेयरनेस का हो, चाहे रीजनिंग का भी आने वाला और हिंदी का हो, ये सारी क्लासेस आपकी डेली लगते हैं। तो डेली क्लासेस को आप बिल्कुल अटेंड करें। और 29 नवंबर से याद रखिएगा, आज से, आज से आपका जो है न्यू बैच हमारा स्टार्ट होने जा रहा है। न्यू बैच आप लोग बिल्कुल हमारे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ले सकते हैं, ठीक है। चलिए तो मैथ्स की भी क्लासेस रहती है, उसके बाद 29 नवंबर का डेट है और रैपिड फायर राउंड में हम लोग शुरू करते हैं आज के नए सेशन का, ठीक है। चलिए शुरू करें। हाँ जी, सभी को गुड मॉर्निंग। तो सबसे फर्स्ट हम बात करते हैं कि अभी हाल ही में अरितापट्टी गांव को निम्नलिखित में से किस राज्य का पहला जैव विविधता घोषित किया गया और ये कहां पर ये गांव है? तो ये गांव है आपका तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु में ये गांव है जिसको जैव विविधता के रूप में अभी घोषित किया गया। कहां पर? हाँ जी, सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट। हमने क्या बोला, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम बढ़े, ठीक है। चलिए मैं थोड़ा शेयर भी कर दूं, शेयर क्लास को शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों को, ठीक है। जो लोग नहीं देख पा रहे उनको भी शेयर कर दीजिएगा आप।
अगला बोला गया बताइए निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा शहर नवंबर 2022 में सीडीपी सीडीपी में जो है अभी प्रकाशित किया गया वार्षिक शहरों की सूची में रिपोर्ट दिया गया, तो सूची में जो है शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर बन गया। ये कौन सा शहर है? मुंबई। और मैंने कल भी बोला था ये मुंबई शहर है जो पहला भारतीय शहर बन गया जो सीडीपी के सूची में शामिल हो गया, जो सबसे ज्यादा डेवलपमेंट के लिए ये जाना जाता। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, सभी लोग फटाफट आंसर देते जाइएगा। अगला कौन सा क्वेश्चन होगा आंसर इसका? बोला गया बताइए निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान Times Higher Education, the Times Higher Education के द्वारा T H E, the Times Higher Education Global University Employability, the employability में का मतलब था रोजगारी, जो रोजगार सृजन कर सके उसको हम बोलते हैं एम्प्लॉयबिलिटी। मतलब जो पढ़ाई करने के बाद जो सबसे ज्यादा नौकरी के लिए जाने जाते हैं, तो बोला गया टॉप फिफ्टी, पचास में से एकमात्र शैक्षणिक संस्था वो किसको रैंक मिला है? तो मिला है आईआईटी किसको? बॉम्बे को। आईआईटी बॉम्बे को ये रैंक मिला जो फिफ्टी एट, ट्वेंटी एट नंबर पर है। उसके बाद बाकी देखा जाए तो सभी बाहर है इससे, ठीक है। बोला गया बताइए कि निम्नलिखित में से किस राज्य में sky route aerospace, sky route aerospace के द्वारा देश की पहली एकीकृत आईआईटी दिल्ली था कि आईआईटी बॉम्बे? ठीक है, आपके पास में किस राज्य में स्काई रूट द्वारा एरोस्पेस की पहली एकीकृत रॉकेट डिजाइन, निर्माण और परीक्षण की सुविधा दी गई थी? तो निर्माण और परीक्षण की सुविधा कहां पर दी गई थी? तो ये मैं बता दूं, यह है आपका तेलंगाना। तो तेलंगाना राज्य में जो है अभी हाल ही में एरोस्पेस, जिसको हम लोग बोलते हैं स्काई रूट, और स्काई रूट का ही एक नया लॉन्च किया गया है जिसका नाम क्या रखा गया, आपने सुना होगा विक्रम। और विक्रम जो नई ये जो सैटेलाइट लॉन्च की गई है विक्रम, ये सबसे ज्यादा अभी चर्चे में, ठीक है, तेलंगाना। हाँ जी, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलिए आगे की ओर बढ़े और इसमें आपके पास बोला गया स्काई रूट जो है विक्रम, और विक्रम ये कहाँ है? तेलंगाना में इसको शुरू किया गया। बोला गया बताइए इसमें से कौन सा देश वित्त वर्ष 2022 और 23 की पहली छमाही के लिए भारत को उर्वरकों का शीर्ष आपूर्तिकर्ता देश बन गया? तो मैंने कल भी बोला था वो देश ऐसा है जो भारत के लिए सबसे ज्यादा सोचता, वो है रसिया। और रसिया जो है इंडिया में उर्वरक जो फर्टिलाइजर होता है सबसे ज्यादा इंपोर्ट करने वाला देश हो गया, जिसने किसको पीछे छोड़ दिया है? तो चाइना को पीछे छोड़कर ये नंबर वन देश बन गया। किसको पीछे छोड़कर? चाइना को पीछे छोड़कर ये नंबर वन देश बन गया। कौन? रसिया। तो ये भी आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा, रूस जो है number one, number one number देश बन चुका है, ठीक है।
चलिए आज की हम लोग शुरुआत करते हैं सेशन, और आज का सबसे मस्त है और वो है आपका क्या, बताइए निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में हाल ही में अमलन अमलन जो है ये कार्यक्रम शुरू किया जिसका नाम है एनीमिया, एनीमिया मुक्त अमलम का बात करते हैं, एनीमिया, एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान, एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान अभी किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया? तो एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान की अगर हम बात करें तो वो कौन सा राज्य है जिसके द्वारा ये मुक्त किया गया है? तो ये राज्य जो अभी कैंपेन चला रही है वो एक ही राज्य, वो है उड़ीसा। और उड़ीसा ये भारत की ऐसी राज्य है जिसे सबसे ज्यादा समृद्ध माना जाता है, और इन्होंने ही अपने राज्य में एनीमिया मुक्त कार्यक्रम शुरू किया। और इस कार्यक्रम के माध्यम से जो वहां पर लगभग बोला जाता है कि लगभग देखा जाए तो लगभग 80 से 90 लाख लोग जो इससे हैं जूझ रहे हैं। और उड़ीसा, इसके उड़ीसा सरकार जो कौन है अभी, नवीन पटनायक, नवीन पटनायक जो है ये कौन है, उड़ीसा सरकार, मतलब ये वहां के कौन है, सीएम। और वहां के सीएम उड़ीसा के कौन है, नवीन पटनायक। और गवर्नर अगर वहां से पूछ लिया जाए तो वहां के गवर्नर कौन है, तो वह गणेशी लाल। तो गणेशी लाल जो है वहां के कौन है, गवर्नर, ठीक है। और इन्होंने देखा है कि आपके पास जो है लगभग यहाँ पर जो चलाई गया ये कार्यक्रम है सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम है। और ये वहां की अगर आपसे राजधानी पूछ लिया जाए तो भुवनेश्वर वहां की क्या है, राजधानी है, भुवनेश्वर। तो याद रखिएगा भुवनेश्वर वहां की क्या है, राजधानी है। तो एनीमिया जो अभी लाया गया कहाँ पर चला गया, उड़ीसा में गवर्नमेंट ने इसको चलाया। आज इस सेशन को जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार लाइक जरूर करते जाइएगा, ठीक है। और आगे की ओर बढ़ते हैं, और अगर हम इसकी बात करें उड़ीसा गवर्नमेंट के बारे में तो बहुत सारी योजनाएं जो उड़ीसा गवर्नमेंट चलाती है, जिनमें से ये सबसे ज्यादा देखा जाए हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के लिए ये चलाया जा रहा है। और बोला जाता है कि लगभग इसमें बेनिफिट कितने करोड़ लोगों को मिलेगा, 1.37 करोड़ लोगों को बेनिफिट मिलेगा। और सबसे बड़ी बात है खान पान, जो हमारी फूड फैसिलिटी होती है तो फूड फैसिलिटी के जरिए फूड फैसिलिटी के जरिए यहाँ पर पूरी तरह से काम करती है। तो याद रखिएगा जिनका भी अभी रिसेंट में पेपर होने वाला है, और खास करके चाहे वो बैंक का पेपर हो, चाहे वो हमारा करंट में जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, उन सभी के लिए आप लोग तैयार रहिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा। और जब हम उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा में आपको पता होगा चिल्का लेक, चिल्का लेक ये कहां पर है, तो उड़ीसा में ही। आपने उसके बाद उड़ीसा के चांदीपुर का आपने नाम सुना होगा, चांदीपुर, और जिसे हम एपीजे अब्दुल कलाम बोलते हैं, अब प्रक्षेपण केंद्र बोलते हैं एपीजे अब्दुल कलाम।
एपीजे अब्दुल कलाम जो हमारे पास मिसाइल प्रक्षेपण है जगह, ठीक है। उसके बाद सूर्य टेम्पल का आपने नाम सुना होगा, सूर्य मंदिर, और ये सूर्य मंदिर भी कहाँ पर है? उड़ीसा में, या इसी को हम लोग कोणार्क मंदिर भी बोलते हैं, कोणार्क। और सबसे बड़ा फेस्टिवल आपने नाम सुना होगा राजा फेस्टिवल, और राजा फेस्टिवल ये कहाँ मनाया जाता है? तो ये उड़ीसा में ही मनाया जाता है। उसके बाद आपने देखा होगा कि सबसे बड़ी हीराकुंड डैम, और हीराकुंड डैम ये कहाँ पर है? तो हीराकुंड डैम जो है ये कहाँ पर है? महानदी, और ये भी कहाँ पर है? उड़ीसा में। ये बिल्कुल आप लोग याद रखिएगा। और हमारे भारत की प्रेसिडेंट, हमारे भारत की जो दूसरी महिला प्रेसिडेंट है, जो दूसरी महिला प्रेसिडेंट बनी है, और वो फिफ्टींथ नंबर की जो प्रेसिडेंट बनी है वो कौन है? द्रौपदी मुर्मू। तो द्रौपदी मुर्मू भी कहाँ की हैं? तो उड़ीसा की ही रहने वाली है द्रौपदी मुर्मू। ये भी कहाँ की रहने वाली है? तो उड़ीसा की रहने वाली है, ठीक है। और यही वहां के सीएम है नवीन पटनायक। और बोला गया लगभग 1.37 करोड़ महिलाओं को इसका फायदा पहुंचाया जाएगा। और ये सारी चीजें लॉन्च कहाँ किया गया कि लगभग उड़ीसा के पचपन हजार, पचपन हजार स्कूल और खास करके चौहत्तर हजार आंगनबाड़ी, चौहत्तर हजार आंगनबाड़ी में ये लॉन्च किया गया योजना, ठीक है। तो ये सारी चीजों को आप याद रखिएगा। उड़िया वहां का क्या है? भाषा है जो सबसे ज्यादा जाना जाता है उड़िया, वहां का क्या है? भाषा है, ठीक है। हाँ जी, क्लियर है सबको। और यहीं से सबसे ज्यादा फेमस है द्रौपदी मुर्मू। झारखंड की गवर्नर है पूजा जी, वो झारखंड की गवर्नर रह चुकी हैं और उनका होम टाउन जो है वो उड़ीसा की है, ठीक है। तो देखना झारखंड मत पहुंचा देना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला पूछा गया, बताइए निम्नलिखित में से कौन सा शहर 4 से 7 दिसंबर को भारत में पहली जी शेरपा बैठक की मेजबानी करेगा? तो मैं आपको बता दूं कि बताइए भारत का सिटी ऑफ लेक किसको बोला जाता है? सिटी ऑफ लेक हम किसको बोलते हैं? झीलों का शहर। आपसे अगर पूछा जाए तो बताइए झीलों का शहर किसे बोला जाता है? तो सिटी ऑफ लेक हम बोलते हैं उदयपुर। और ये उदयपुर कहां पर है भाई साहब? राजस्थान। और राजस्थान में जो है उदयपुर है, और वहीं पर इसका आयोजन किया जाएगा भारत का पहला जी ट्वेंटी शेरपा। और आपको पता कि जब हम जी ट्वेंटी शेरपा की बात करते हैं तो ये वही होस्ट करता है जो इसका संचालन करता है, ठीक है, भारत जो है जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस का 2023 का होस्ट करने जा रहा है और ये जी ट्वेंटी पहली बार होस्ट कहाँ किया जाएगा? दिल्ली में इसे होस्ट किया जाएगा और इसे अठारहवें नंबर का इसे होस्ट किया जाएगा दिल्ली में जी ट्वेंटी समिट, जिसमें 19 देश है। देशों की संख्या इसमें कितने? 19 और प्लस एक यूरोपियन यूनियन है। और जी ट्वेंटी जो कॉन्सेप्ट आया था ये उन्नीस सौ निन्यानवे में लाया गया था, उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक, याद रखिएगा। उदयपुर में इसका आयोजन किया जाएगा और तीन से सात दिसंबर के बीच में, जिसे सिटी ऑफ लेक बोलते हैं, झीलों का शहर, और वहां पर इसका आयोजन किया जाएगा राजस्थान में उदयपुर। और पिंक सिटी के नाम से किसको बोलते हैं? तो पिंक सिटी के नाम से किसको बोलते हैं भाई साहब? तो जयपुर को बोलते हैं। और जयपुर किसकी राजधानी है? <clears throat> तो राजस्थान की राजधानी जयपुर है। और इसका जो संचालन जी ट्वेंटी का संचालन जो किया जाएगा, तो जी ट्वेंटी शेरपा जो इसके हेड बन के बैठे हैं, तो ये कौन बैठे हैं जी ट्वेंटी शेरपा के हेड? तो नीति आयोग के सीईओ थे। तो नीति आयोग के ये कौन थे? सीईओ थे, जिनका नाम था अमिताभ कांत। तो ये जो अमिताभ कांत जी हैं, अमिताभ कांत, ये नीति आयोग के पहले सीईओ थे और सीईओ के बाद ये जब रिटायर हुए तो इनको अभी जी ट्वेंटी शेरपा के हेड बनाया गया। तो भारत के तरफ से जी ट्वेंटी शेरपा इनको चुना गया। देखो जी ट्वेंटी शेरपा का मतलब ये होता है, अलग अलग देश तो बार बार तो वहां के प्रेसिडेंट या प्रधानमंत्री तो नहीं आ पाएंगे, तो वो अपनी शेरपा नियुक्त करती है। हर देश अपनी शेरपा नियुक्त करती है और जाके वो यहाँ पर क्या करती है, मीटिंग करती है। इसीलिए झीलों का शहर बोलते हैं उदयपुर, जहां पर इसका आयोजन किया जा रहा है। लेकिन जी ट्वेंटी की अगर सम्मेलन की अगर हम बात करें तो इस बार का थीम जो इंडिया ने लॉन्च किया उस थीम का नाम क्या है और किस थीम पर ये काम कर रही है, तो इनका नाम है वसुधैव कुटुंबकम। और ये जो लॉन्च किया one earth, one earth one family, one earth one family और वन फ्यूचर, ये याद रखिएगा, वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर, ये इसका मेन है जी ट्वेंटी शेरपा 2023 का जो इसका आयोजन किया गया, ठीक है। सभी लोग सेशन को एक बार जरूर लाइक करिएगा, ठीक है, और इसी के बेस पर आपको लेके चलना है। क्लियर है सबको? हाँ जी, सेशन को अच्छे से सभी लोग एक बार जरूर लाइक करते जाइएगा जितने भी लोग देख रहे हैं, ठीक है। क्लियर है सबको?
चलिए आगे की ओर बढ़े। हाँ जी, चलिए अगला जो हमारे पास पूछा गया जी ट्वेंटी का होस्ट इस बार, इससे पहले जी ट्वेंटी का आयोजन कहाँ किया गया? इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में किया गया जी ट्वेंटी का 2022 का, और 2023 का इसे कहाँ आयोजन किया जा रहा है? तो 2023 का इसे जी ट्वेंटी होस्ट करेगा इंडिया, और 2024 का इसको जो होस्ट किया जाएगा इसके द्वारा, तो ब्राजील के द्वारा। तो ब्राजील जो है 2024 में होस्ट करेगा, ठीक है। हर साल कोई ना कोई कंट्री को इसका पूरी तरह से जिम्मेदारी दिया जाता है। हाँ जी, सभी लोग एक बार सेशन को लाइक करते जाएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं ना, एक बार सेशन को सभी लोग जरूर लाइक करते जाएगा, ठीक है। हाँ जी, चलिए क्लियर है सबको, सेशन को सभी लोग एक बार जरूर लाइक करते हैं। हाँ जी, इंडोनेशिया के बाली में इसका आयोजन किया गया था, बिल्कुल करेक्ट है, इंडोनेशिया के बाली में इसका आयोजन किया गया था। क्लियर है सबको? चलिए आगे की ओर बढ़े, इसी बात पर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और फिर अपन बात करते हैं। बताइए। हाँ जी, अगला हमसे ये पूछा गया है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी अनुमति अनुमानित 6000 करोड़ से 7000 करोड़ रुपए में भारत की सबसे बड़ी पैकेज्ड पेयजल कंपनी बिस्लरी का अधिग्रहण करने को तैयार है। भाई साहब ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ये मान के चलिए कि बिस्लरी का आपने नाम सुना होगा और ये पैक्ड जो है सबसे बड़ी कंपनी है बिस्लरी, और बिस्लरी जो है अब पूरी तरह से इनको मर्ज करने को तैयार है, मतलब विलय करने को तैयार है। <clears throat> तो किस कंपनी के साथ ये विलय करेगी? तो इसका जो वैल्यू है सात हजार करोड़ है। अब सात हजार करोड़ की इसकी वैल्यू है, जिसका नाम है बिस्लरी, और बिस्लरी का अधिग्रहण करने के लिए भारत के सबसे पैकेज फूड ये जो पेयजल कंपनी है उसको कौन करेगी? तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट। तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट के द्वारा इसे किया जाएगा, ठीक है। किसके द्वारा? तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट के द्वारा इसको पूरी तरह से क्या किया जाएगा? तो भाई साहब बिस्लरी को टाटा फूड कंज्यूमर के द्वारा इसको टेक ओवर किया जाएगा। तो ये सोचो कि टाटा जिसको हम लोग बोलते हैं रतन टाटा जी, आज इतना ज्यादा फेमस है कि आज ये कंपनी को भी पूरी तरह से टेक ओवर करेंगे। कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि हमारे देश में एक और बहुत बड़ी एयरलाइंस थी, इंडियन एयरलाइंस, तो एयर इंडिया, एयर इंडिया को भी पूरी तरह से किसने ले लिया? टाटा ने। तो ये टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट है जो पूरी तरह से बिस्लरी पैकेज को 6000 से 7000 करोड़ का बोली लगी है और इस पर पूरी तरह से दावा कौन ठोकेगी? तो टाटा कंपनी। तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट इसको पूरी तरह से अधिग्रहण करेगी। तो आप लोग बिस्लरी का बॉटल पीते भी होंगे तो बिस्लरी कंपनी को पूरी तरह से एक्वायर किया जाएगा और इन्हीं के द्वारा पूरा क्या किया जाएगा? एक्वायर किया जाएगा। क्लियर है सबको? तो याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको अच्छे से आप एक बार रीड जरूर करिएगा। और टाटा कंपनी इसलिए अधिग्रहण कर रही है और 6000 से 7000 करोड़ का ये इसका बोली लगी है। तो बोला जाता है कि इंडियन में अगर बॉटल मार्केट की अगर वैल्यू देखा जाए तो भारत में अगर देखा जाए कि बॉटल, बॉटल वाटर का अगर मार्केट वैल्यू अगर हम बात करें तो यहां पर मार्केट वैल्यू जो है लगभग 2.43 बिलियन डॉलर है, लगभग 2.43 बिलियन डॉलर ये यहां मार्केट वैल्यू है। अब आप सोचिए कि भारत में जो बंद बोतल में जो पानी लोग पीते हैं उसकी मार्केट वैल्यू जो है 43 यानी 2.43 बिलियन डॉलर है। और इसी में सबसे ज्यादा फेमस अगर बॉटल अगर किसी का है तो वह है बिस्लरी का। और इसीलिए इन्होंने बोला कि बिस्लरी को हम पूरी तरह से क्या कर लेंगे, एक्वायर कर लेंगे। अब अगर हम बात करें, अगर ओरिजिनली अगर हम ब्रांड करें कि ये कहाँ का, कहाँ का है, तो ये इटालियन ब्रांड है बिस्लरी, जो एक्वायर किया गया था किसके द्वारा, अगर देखा जाए तो ये ब्रांड कौन है, तो ये एक्चुअल में बिस्लरी ब्रांड जो है ये इटालियन ब्रांड थी। और इसको एक्वायर किसने किया था, तो 1969 में इसको इंडियन कंपनी ने एक्वायर कर लिया था और उसका नाम था चौहान। और एक इंडियन कंपनी था जिसने इसको एक्वायर किया था, चौहान कंपनी ने। और उसके बाद इसको पूरी तरह से अब टाटा कंज्यूमर के द्वारा एक्वायर किया जाएगा। और टाटा कंज्यूमर खुद कब आई थी, नाइनटीन, अ, 1962 में टाटा कंज्यूमर ये कंपनी की स्टैब्लिश हुई थी। तो याद रखिएगा बिस्लरी को पूरी तरह से एक्वायर कौन करेगी, तो रतन टाटा यानी टाटा कंपनी के द्वारा इसको एक्वायर किया जाएगा। चलिए, तो अभी हाल ही में देखा जाए तो जो बैंक से जुड़े हुए न्यूज है उसको भी मैं डिस्कस कर देता हूं, जिनका भी अभी आने वाले पेपर है। जैसे मैंने कल आपको बोला था मध्य प्रदेश जो हमारे कोऑपरेटिव बैंक है, तो बैंक से जुड़े हुए कुछ न्यूज भी हम आपको दिखा देंगे। और अभी जिनका भी मेंस हुआ और आने वाले समय में जो पेपर है, बोला गया यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने इनॉग्रेट किया इथिकल हैकिंग लैब। तो इथिकल हैकिंग लैब किसके द्वारा शुरू किया गया है, तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। एच लाइफ इंश्योरेंस ने अपना लॉन्च किया है एक कैंपेन जिसका नाम है इंश्योर्ड इंडिया। तो इंश्योर इंडिया के नाम से एक कैंपेन लॉन्च किया गया किसके द्वारा? एच डी एफ सी लाइफ के द्वारा। उसके एच डी एफ सी ने लॉन्च किया है स्मार्ट हब, जिसको हम लोग बोलते हैं vapour, smart hub vapour merchant. Smart hub vapour merchant किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो एच डी एफ सी के द्वारा। उसके बाद आईसीआईसी बैंक ने लॉन्च किया है smart wire facility. Smart wire facility किसके द्वारा? आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। उसका डीसीबी के द्वारा लाया गया तो एक बार एक लाया गया सुरक्षा फिक्स्ड डिपॉजिट, ये फेस्टिव लाया गया था कंज्यूमर के लिए। और एलआईसी के द्वारा लाया गया धन वर्षा प्लान, और धन वर्षा प्लान जो है एलआईसी के द्वारा लाया गया। तो जितने भी लोग अभी रिसेंट में पेपर देने वाले हैं, इन सारे चीजों के बारे में भी हम आपको बताएंगे। सभी लोग एक बार सेशन को जरूर लाइक करते जाएगा। जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार सेशन को सभी लोग जरूर लाइक करें, ठीक है। सभी लोग एक बार सेशन को जरूर लाइक करें, उसके बाद हम आगे की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसी में आपके पास सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लियर है सबको? हाँ जी, तो धन वर्षा के नाम से, चलिए अच्छी बात है, अगर आपके पास अगर इसका है तो फिर अपन बात। एसबीआई का पेपर है तो मैं आपको बता दूं, हाँ जी, अगर एसबीआई का भी पेपर है कोई दिक्कत नहीं है। अगला बोला, भारतीय सेना और ऑस्ट्रेलियाई सेना की टुकड़ियों के बीच में द्विपक्षीय अभ्यास अभी चल रहा है जिसका नाम ऑस्ट्रा हिंद, ऑस्ट्रा हिंद 2022। मतलब सीधी सी बात है, इसमें दो कंट्री शामिल हैं, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, और जिसका नाम रखा गया ऑस्ट्रा हिंद। और याद रखिएगा ये ऑस्ट्रा हिंद जो अभी शुरू किया गया है भारत और किसके बीच में, तो ऑस्ट्रेलिया के बीच में। तो ये जो सेना का जो युद्ध अभ्यास हो रहा है, तो ये कहां पर इसका आयोजन हुआ, इसका नाम क्या है? तो ये एक्चुअल में देखा जाए तो राजस्थान में हो रहा है, जिसका नाम है महाजन, महाजन फील्ड फायरिंग रेंज है। और ये कहाँ हो रहा है इसका अभ्यास? ये हो रहा है राजस्थान में। और राजस्थान में ही आपके पास शत्रु शक्ति, हमने बोला था कि शत्रु शक्ति जो है ये भी आपके पास कहां पर हो रहा है? तो शत्रु शक्ति जो ये आ, हुआ हो रहा है ये भी कहां पर हो रहा है, ये याद रखिएगा। शत्रु शक्ति जो ये अभी पूरी तरह से युद्ध अभ्यास हुआ ये भी राजस्थान में किया गया। उसके बाद युद्ध अभ्यास अगर आपसे कोई पूछ ले कि अभी हाल ही में युद्ध अभ्यास कहां पर आयोजन किया गया, तो ये उत्तराखंड में युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया, ठीक है। सभी लोग पहले सेशन को लाइक करते जाएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार सेशन को जरूर लाइक करें, ठीक है। तो युद्ध अभ्यास जो किया गया ये किसके बीच में, तो भारत और यूएसए के बीच में। शत्रु शक्ति जो है ये होममेड एक परीक्षण है, और ऑस्ट्रिया हिंद जो है ये किसके बीच में है, इनके बीच में है। तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच में ये इसका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जो अभी इसकी आयोजन हो रही है। अब अगला पूछा गया कि हाल ही में देखिए एयरफोर्स के साथ हमारा फ्रेंच और भारतीय वायुसेना और फ्रांस की वायुसेना ने अभी स्पेस फोर्स ने अभी लॉन्च किया जिसका नाम है गरुड़ा। तो आपसे पूछा जाता है कि गरुड़ा जो है ये किसके बीच में, तो गरुड़ा दो देशों के बीच में, तो भारत और फ्रांस के बीच में गरुड़ा अभ्यास होता है। और ये गरुड़ा अभ्यास भारत और किसके बीच में, फ्रांस के बीच में। उसके बाद भारतीय नौसेना का उनतीसवें नंबर के, के लिए सिंगापुर के इंडिया सिंगापुर मैरीटाइम के साथ जो होता है उसको बोलते हैं सिम्बेक्स। और सिम्बेक्स किसके बीच में होता है, तो इंडिया और सिंगापुर के बीच में सिम्बेक्स। और अभी इसका आयोजन कहाँ किया, विशाखापत्तनम में। उसके बाद अगर पूछ लिया जाए कि अभी हाल ही में टाइगर ट्रम्प, टाइगर ट्रम्प जो है ये अभी किसमें, भारत और यूएसए के बीच में ये एक्सरसाइज हुआ। तो सभी लोग इसको नोट भी करते जाइएगा जितने भी लोग देख रहे हैं, ठीक है। सेशन को सभी लोग एक बार लाइक करते जाइएगा, और जो भी तैयारी कर रहे हैं मैं आपको वही current affairs आपके सामने रखूंगा जो आपके लिए सबसे अति महत्वपूर्ण होगा। इसलिए याद रखिएगा current affairs बहुत सारे हमें नहीं पढ़ने हैं, लेकिन जो पढ़ना वो हमारा सटीक पढ़ना, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बोलेगा, हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय गोपाल रत्न, राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार की घोषणा की है, तो ये पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो मैं बता दूं कि राष्ट्रीय गोपाल रत्न जो पुरस्कार दिया जाता है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार। अगर हम बात करें राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार की, तो इसका आयोजन जो है सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, और ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो डेयरी के क्षेत्र में दिया जाता है, मतलब दूध के उत्पादन जो होता है उसमें। और अभी हाल ही में हम लोगों ने 26 नवंबर को, ध्यान से सुनिएगा, 26 नवंबर को हमने नेशनल डेयरी डे का हमने आयोजन किया था, नेशनल डेयरी डे हम लोगों ने मनाया था, या दूध उत्पाद, दूध डे, राष्ट्रीय दूध डे के रूप से मनाए थे। और ये हमारे देश में वर्गीस कुरियन जी का आपने नाम सुना होगा।
वर्गीज कुरियन। और इन्हीं को हम लोग बोलते हैं फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन, श्वेत क्रांति के जनक बोले जाते हैं वर्गीज कुरियन। और इन्हीं का अभी 101 नंबर का जन्मदिन था, 101 नंबर का इनका जन्मदिन था जो अभी सेलिब्रेट किया गया। और इन्हीं के उपलक्ष्य में दूध के सेक्टर में ये दिया जाता है जिसका नाम है राष्ट्रीय गोपाल रत्न। और आपको पता है कि जब हम राष्ट्रीय गोपाल रत्न की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं ये गोपाल रत्न नामी गोपाल है, तो कृष्ण और गोपाल मतलब ग्वाला से हम लोग जोड़ते हैं, तो गोपाल रत्न पुरस्कार दिया गया। इसमें क्या होता है कि इस रत्न में देखा जाए तो जो टॉप मतलब पहले पहले नंबर पर जो पुरस्कार दिया जाता है वो पांच लाख का पुरस्कार राशि है, और दूसरा पुरस्कार जो दिया जाता है वो तीन लाख की राशि है, और उसके बाद तीसरे नंबर पर जो पुरस्कार दिया जाता है वो दो लाख की राशि है। मतलब इसमें ये पुरस्कार जो दिया जाता है, जो उन्होंने अपने फार्मिंग के सेक्टर में जो इन्होंने इनोवेशन किया है उसके लिए इनको ये दिया जाता है गोपाल रत्न पुरस्कार। और एनिमल हस्बेंड्री विभाग इसको देती है, ठीक है। तो याद रखिएगा सबसे फेमस ये पुरस्कार है गोपाल रत्न पुरस्कार, और जो किसके द्वारा दिया जाता है तो भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। अब अगला पूछा गया निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री ने भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद, भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद द्वारा जो अभी पूछ तैयार किया गया पुस्तक जिसका नाम है India the mother of democracy, तो India the mother of democracy, और ये ऐतिहासिक पुस्तक लाया गया किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया, तो हमारे यहाँ के एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट मंत्रालय है, एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट मंत्रालय है, मतलब शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय, इनको हम लोग बोलते हैं शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय। तो बताइए शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय कौन है, सभी लोग कमेंट करके बताइए शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय किनके पास है। तो कौशल विकास जो वो किनके पास है, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, एसएससी सीजीएल पेपर में भी देखिए, जो भी पेपर की आप तैयारी करें एसएससी सीजीएल पेपर में भी ये काम करेगा, बहुत जबरदस्त काम करेगा। तो आपसे पूछा जाता है शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय अभी किनके पास है, तो धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा, और ये धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा ये बुक लाया गया है। और भारतीय जिसको हम लोग बोलते हैं ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद, ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद I C H A R, I C H R बोलते हैं, I C H R, Indian Council for Historical Research, Indian Council for Historical Research, इसके ऊपर ये दिया गया। तो अगर आपसे पूछा जाए अनुराग ठाकुर ये कौन है, तो ये स्पोर्ट्स मिनिस्टर।
अनुराग ठाकुर कौन है? स्पोर्ट्स मिनिस्टर है। और साथ में युवा कल्याण मंत्रालय भी इन्हीं के पास और इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मंत्री भी यही है। पीयूष गोयल जो हमारे यहाँ के इंडस्ट्री मिनिस्टर है, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर, यानी ये इनके पास वाणिज्य मंत्रालय है, ये वाणिज्य मंत्रालय इन्हीं के पास है। सर्वानंदा सोनोवाल, और सर्वानंदा सोनोवाल जी कौन है? तो ये हमारे यहाँ के आयुष मंत्रालय इन्हीं के पास है। तो आयुष मंत्रालय अगर कोई पूछ लिया जाए तो सर्वानंदा सोनोवाल आयुष मंत्रालय। धर्मेंद्र प्रधान हमारे यहाँ के शिक्षा मंत्री हैं। और अगर पूछ लिया जाए अमित शाह जी कौन है, तो ये गृह मंत्री यही है। और गृह मंत्री और साथ में सहकारिता विभाग, सहकारिता मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, सहकारिता मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। तो याद रखिएगा इसमें जो आपके पास अमित शाह जी को सहकारिता मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, ठीक है। तो सभी मंत्री के नाम भी याद रखिएगा और नाम भी आए दिन आपसे पूछे जाते हैं। हाँ जी बिल्कुल, इसलिए मैंने आपको एक बार रैपिड फायर चला देता हूं कि ये चीजें आपके दिमाग में सेट हो जाए। सेशन को सबसे पहले सभी लोग लाइक करते जाएगा, क्लियर है? हाँ जी, ये गृह मंत्री भी है और एक नया मंत्रालय बना हुआ लेटेस्ट में, और वो है कॉरपोरेशन मंत्रालय, जिसको सहकारिता मंत्रालय के नाम से हम लोग जानते हैं। उसके बाद quiz on the Indian democracy, mother of Indian democracy, और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, और 26 नवंबर को याद रखिएगा, 26 नवंबर को हम लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। संविधान दिवस के रूप में हम लोग कब मनाते हैं? तो 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अगला पूछा गया बताइए राष्ट्रीय कैडेट कोर, तो राष्ट्रीय कैडेट कोर हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? तो नेशनल कैडेट कोर की अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय कैडेट कोर जो है हर साल कब इसको हम लोग सेलिब्रेट करते हैं? तो मैं आपको बता दूं, राष्ट्रीय कैडेट कोर की अगर देखा जाए तो सेवेंटी फोर्थ नंबर का हम लोगों ने इसका क्या बनाया, स्थापना दिवस मनाया, रेजिंग डे। सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर्थ नंबर का, सेवेंटी फोर्थ नंबर का हम लोगों ने स्थापना दिवस मनाया, जिसकी स्थापना कब की गई थी? 1948 में, 1948 में इसकी स्थापना की गई थी। और हमारे भारत का देखा जाए तो स्कूलिंग के पीरियड में एक बहुत ही जबरदस्त ट्रेनिंग देना, तो हर साल हम लोग 27 नवंबर को मनाते हैं। तो 27 नवंबर 1948, याद रखिएगा इसका मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में। हेडक्वार्टर जो है इसका दिल्ली में है, ये भी आप बिल्कुल याद रखिएगा। और अभी हमने इसको मनाया था रेजिंग डे 27 नवंबर को, और 27 नवंबर को हर साल इसका हम लोग रेजिंग डे मनाते हैं एनसीसी। और देखना बहुत सारे लोग NCC C certificate, E certificate रहते हैं, तो एनसीसी जो है इनके लिए सबसे ज्यादा जाना जाता है। क्लियर है सबको? हाँ जी।
सभी लोग सेशन को एक बार लाइक ज़रूर करते जाएगा। जितना भी लोग देख रहे हैं सभी लोग एक बार सेशन को लाइक करें। जितना देख रहे हैं कम से कम उतना तो लाइक करो। लाइक करने में पता नहीं कितनी कंजूसी हमारी होती है। देखा जाता है एनसीसी प्लेटफॉर्म जो है एक तरह से इंटरनेशनल रिलेशन देखा जाता है, जो हम लोग अलग अलग कंट्रियों के बीच में हम लोग बताते हैं। तो ये हमारा सबसे मेन पॉइंट होता है। क्लियर है? और अगर हम बात करें एनसीसी के बारे में तो यहाँ पर अभी जो इनके आ, इसके जो डायरेक्टर जनरल अभी कौन है, गुरबीर पाल सिंह। गुरबीर पाल सिंह अभी इसके डायरेक्टर जनरल हैं। और हैप्पी एनसीसी डे के रूप में एकता और अनुशासन, इनका unity and discipline, unity and discipline. कभी अगर इसका पूछ लिया जाए, अनुशासन और डिसिप्लिन के नाम से ये जाना जाता है। अगला पूछा गया, बताइए गणतंत्र दिवस समारोह के लिए भारत सरकार द्वारा किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया? तो बताइए कहाँ के राष्ट्रपति है जिनको यहाँ पर बुलाया गया, किस राष्ट्र के, किस देश के राष्ट्रपति को, किस देश के राष्ट्रपति को बुलाया गया? हाँ जी, हमारे देश में किस देश के राष्ट्रपति को यहाँ पर बुलाया गया है ये बताइए। ठीक है, तो मैं आपको बता दूँ, तो यहाँ के जो बुलाए गए हैं तो समारोह में मिस्र, मिस्र मतलब होता है इजिप्ट। तो 2023 में हमारे यहाँ पर जो गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा था सेवेंटी फोर्थ नंबर का देखा जाए गणतंत्र दिवस हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। ठीक है, तो इजिप्ट में जो हमारे पास मनाया जा रहा है, तो ये मान के चलिए 2023 का जो 26 जनवरी हम लोग रिपब्लिक डे मना रहे हैं, तो इसको याद रखिएगा। हाँ जी, रिपब्लिक कहाँ के हैं, ये हैं कहाँ के? हाँ जी, रिपब्लिक डे जो हम लोग मना रहे हैं अभी, याद रखिएगा अभी कितने 26 जनवरी को हम लोग मनाने जा रहे हैं, और 26 जनवरी को जो हम लोग रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये याद रखिएगा बहुत ही जबरदस्त और धूमधाम से। और इजिप्ट के हैं फतेह अल सीसी, अब्दुल फतेह अल सीसी का नाम सुना होगा, मिस्र, और मिस्र के ये प्रेसिडेंट हैं जिनको मुख्य अतिथि के रूप में हम लोग बुला रहे हैं, जिनका नाम है अब्दुल, अब्दुल फतेह, अब्दुल फतेह अल सीसी बोलते हैं अब्दुल फतेह अल सीसी, ये वहां के कौन है, प्रेसिडेंट। और उन्हें वहां के प्राइम मिनिस्टर को हम लोग बुला रहे हैं कहां पर, तो सेवेंटी फिफ्थ नंबर का अभी 26 जनवरी को हम लोग पचहत्तरवीं, कितने नंबर की, पचहत्तरवीं रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहे हैं।
पचहत्तरवीं रिपब्लिक डे हम लोग सेलिब्रेट करेंगे 2023 में, ठीक है। और इस बार भारत जो है गेस्ट भी बुलाएंगे, जी ट्वेंटी के चीफ गेस्ट भी आएंगे। तो भारत में जो जी ट्वेंटी के चीफ गेस्ट हैं, जी ट्वेंटी देशों के जो चीफ गेस्ट हैं उनको भी चीफ गेस्ट के रूप में बुलाएंगे। जी ट्वेंटी देश के, के सभी जो हैं चीफ गेस्ट वो भी आएंगे, क्योंकि भारत जो है 2020 का इंडिया 2023 में इसको होस्ट कर रहा है। तो उसी तरह बताइए हमारे देश में 9 जनवरी को एनआरआई डे सेलिब्रेट करते हैं, नॉन रेसिडेंशियल इंडियन, या इसी को हम लोग बोलते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। तो प्रवासी भारतीय दिवस जो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो प्रवासी भारतीय दिवस जो मनाया जा रहा है, तो बताइए 9 जनवरी को जो हम प्रवासी भारतीय दिवस हम लोग लेके चल रहे हैं, ये हमारे यहाँ कहाँ पर इस बार होस्ट किया जाएगा? तो इस बार इसका प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 9 जनवरी को इंदौर में मनाया जाएगा। तो 7 से लेकर 10 जनवरी तक इंदौर में इसका आयोजन किया जाएगा, जो मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहलाती है। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहलाती है इंदौर, जहां पर इसका आयोजन किया जाएगा। क्लियर है सबको? हाँ जी। तो याद रखिएगा यहाँ पर इसका आयोजन किया जाएगा और इसीलिए 9 जनवरी को हम लोग क्या मनाएंगे? प्रवासी भारतीय दिवस। और प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को, और 12 जनवरी को हम लोग क्या मनाते हैं? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय युवा दिवस। तो राष्ट्रीय युवा दिवस हम लोग कब मनाते हैं? तो इसको भी याद रखिएगा। तो राष्ट्रीय युवा दिवस हम लोग मनाते हैं 12 जनवरी को। राष्ट्रीय युवा दिवस हम लोग मनाते हैं 12 जनवरी को। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, और किनके नाम से हम लोग मनाते हैं? तो महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी के नाम से हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि 1915 में 9 जनवरी 1915 को ध्यान से सुनिएगा, 9 जनवरी 1915 को गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौट के भारत आए थे और इन्हीं के नाम से हम लोग सेलिब्रेट करते हैं और इसीलिए इनका नाम सबसे ज्यादा चर्चे में रहता है। क्लियर है सबको? सेशन को सभी लोग एक बार लाइक जरूर करते जाएगा। हाँ जी, राष्ट्रीय युवा दिवस हम लोग मनाते हैं कब? 12 जनवरी को। इसी बीच में अगर पूछ लिया जाए कि बताइए कि भारत में भाई साहब किसका आयोजन, अगर एक और आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए हमारे यहाँ कि नेशनल वोटर्स डे हम लोग कब मनाते हैं, अगर ये पूछ लिया जाए नेशनल वोटर्स डे, तो वोटर्स डे मतलब राष्ट्रीय मतदाता दिवस हम लोग कब मनाते हैं? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस हम लोग हर साल 25 जनवरी को मनाते हैं। तो 25 जनवरी को हमारा राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और जब राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाते हैं तो हमारे यहाँ बालिका दिवस हम लोग कब मनाते हैं? भारत में बालिका दिवस, राष्ट्रीय बालिका दिवस, नेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे।
बालिका दिवस हम लोग कब मनाते हैं? तो राष्ट्रीय बालिका दिवस जो मनाया जाता है ये कब मनाया जाता है? हर साल तो 24 जनवरी को मनाया जाता है। 24 जनवरी को हम लोग बालिका दिवस के रूप में मनाते हैं। और 15 जनवरी आप याद रखिएगा, 15 जनवरी को क्या मनाते हैं? आर्मी डे के रूप में मनाते हैं। आर्मी डे, थल सेना दिवस, और थल सेना दिवस हम लोग 15 जनवरी को मनाते हैं। ये मैंने पूरे जनवरी के जितने भी महत्वपूर्ण डेट है, जो अभी जितने भी पेपर आप देने वाले हैं उसमें ये पूछा जरूर जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें एक बार आप लोग जरूर डिस्कस कर लीजिएगा। चलिए, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनने वाली हो गई? तो भाई साहब, तो इंडियन ओलंपिक कमेटी, तो आईओसी, इंडियन ओलंपिक कमेटी के जो अभी पहली महिला हेड बनी है, इनको बोलते हैं उड़न परी। तो आपसे पूछा जाता बताइए उड़न परी कौन है? तो उड़न परी के नाम से जानी जाती है पीटी उषा। पीटी उषा जो है उड़न परी के नाम से जानी जाती है, जिन्होंने 1984 में सबसे जबरदस्त परफॉर्मेंस किया था और खास करके नेशनल एथलीट चैंपियनशिप में भी इनका सबसे बेहतर परफॉर्मेंस रहा था। पीटी उषा, जिनको हम लोग बोलते हैं पीलू वारकंडी परविल टेका उषा, इनका नाम बहुत बड़ा है, पीलू वारकंडी परविल टेका उषा के नाम से ये फेमस है उड़न परी। और ये पहली महिला अध्यक्ष बनी है किसकी? इंडियन ओलंपिक कमेटी की। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि दो हज़ार छत्तीस, 2036 का ओलंपिक जो है भारत होस्ट करने वाला है। तो 2036 का ओलंपिक कौन होस्ट करेगा? इंडिया। और सब कुछ अच्छा रहा तो 2036 का ओलंपिक कहां पर खेला जाएगा? अहमदाबाद। अहमदाबाद में इसको खेला जाएगा। 2036 का ओलंपिक अहमदाबाद में, ये ओलंपिक का आयोजन भारत को दिया जाएगा। और ये पहली बार ऐसा होगा जब इंडिया इसको क्या करेगी? होस्ट करेगी, ठीक है। तो यही है पीलू बार कंडील परविल टेका उषा, पीटी उषा। तो पीटी उषा का नाम आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा, जो सबसे ज्यादा उड़न परी के नाम से जानी जाती है। और 400 मीटर का जो इनका स्प्रिंटर के नाम से जानी जाती है, 400 मीटर का ये खुद लेके चलती थी रनिंग, ठीक है। हाँ जी, सेशन को सभी लोग एक बार लाइक करते जाइएगा। और इनकी अगर हम जर्नी की बात करें तो ये लगभग टोटल जो है देखा जाए तो चार ये गोल्ड मेडल जीत चुकी हैं, चार ये गोल्ड मेडल भी जीत चुकी हैं, ठीक है। गोल्ड मेडल इन्होंने चार गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है, जो सबसे ज्यादा 1980s के समय में इनका पहला इंटरनेशनल परफॉर्मेंस था जो पाकिस्तान के कराची में खेला गया, जहां पर इन्होंने चार गोल्ड मेडल जीता था। उसके बाद अगर इनके बारे में बात हो रही है तो इन्होंने अपना डेब्यू जो किया था ओलंपिक में, तो ओलंपिक में जो इन्होंने डेब्यू किया था वो था मॉस्को ओलंपिक। और मॉस्को ओलंपिक कहाँ खेला गया? रसिया में। और इंडिया रिप्रेजेंट किया था इन्होंने, सबसे यंगेस्ट स्प्रिंटर के नाम से जानी जाती थी। और एशियन गेम में इन्होंने सिल्वर मेडल भी जीता था और खास गोल्ड मेडल और ब्रॉन्ज मेडल तो इन्होंने वर्ल्ड जूनियर एथलीट चैंपियनशिप जो साउथ कोरिया में हुआ था वहां भी इन्होंने जीता था। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं और अगला जो हमारे पास है, बोला गया भारत ने 2022 में किस देश के शीर्ष पर्यटन बाजार के रूप में बढ़त रखी है? तो देखिए भारत जो है किसको पीछे कर कर, तो मैं आपको बता दूं मालदीव, और मालदीव को पीछे कर कर इंडिया ने अभी जो है टॉप नंबर पे अपनी पर्यटन, पर्यटन के मामले में इंडिया जो है ये टॉप पर अपने को रखा है पर्यटन में। तो ये भी आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। तो पर्यटन में इंडिया जो है सबसे टॉप पर रखा गया, ठीक है, क्लियर है सबको। एक बार सेशन को जितने लोग देख रहे हैं एक बार लाइक जरूर करते जाइएगा। तो पर्यटन को अभी सबसे टॉप पर रखा गया है, इसलिए इसको भी आप एक बार नोट कर लीजिए, ठीक है। तो ये कौन है? मालदीव को पीछे छोड़कर इंडिया ने अपनी पर्यटन टूरिज्म में बढ़त जबरदस्त बना के रखी है, तो याद रखिएगा। तो टूरिज्म में इंडिया को सबसे बेस्ट माना जाता है, क्योंकि इसलिए माना जाता है क्योंकि आए दिन नए नए यहाँ पर जो है डिसीजन लिए जाते हैं और सबसे ज्यादा पर्यटन विभाग पर काम किया जाता है, ठीक है। चलिए रैपिड फायर राउंड में हम देखते हैं अभी पूर्णिमा देवी बर्मन को क्या दिया गया? सबसे सर्वोच्च सम्मान बर्मन पुरस्कार दिया गया है। हाँ जी, सबसे सर्वोच्च सम्मान दिया गया है जिसका नाम है पर्यावरण पुरस्कार, और यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये पर्यावरण पुरस्कार किसको दिया गया है? तो ये पूर्णिमा देवी बर्मन को दिया गया। उसके बाद मैंने बोला था इफी अवार्ड का पर्सनालिटी ऑफ द ईयर पुरस्कार, तो personality of the year, film personality of the year पुरस्कार किसको दिया गया? तो चिरंजीवी को दिया गया। अगर पूछा जाए बताइए अभी हाल ही में राष्ट्रपति के रूप में कजाकिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में कौन चुने गए? जोमार्ट टोकयेव, जोमार्ट टोकयेव को चुना गया है। उसके बाद पूछा जाए किस देश के सांसद ने भारत के साथ मुफ्त व्यापार समझौता किया है? तो वह है ऑस्ट्रेलिया, जिनके साथ भारत का मुफ्त व्यापार है। भारतीय सेना द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति शत्रुनाश का जो है अभ्यास कहाँ किया जा रहा? तो राजस्थान में। और राजस्थान में ही हमने बोला था भारत और किसका? तो ऑस्ट्रेलिया का, भारत और ऑस्ट्रिया का इंडो ऑस्ट्रिया, तो इंडो ऑस्ट्रिया का जो आयोजन है ये कहाँ किया गया? तो इंडो ऑस्ट्रिया का राजस्थान। किस फोरम ने, फोरम ने अभी गरीब देशों को समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति कोष लॉन्च किया है? मतलब सीधी सी बात है लॉस, लॉस और डैमेज, लॉस और डैमेज ये लॉन्च किया गया किसके द्वारा? कोप 27 के द्वारा, सीओपी 27 के द्वारा अभी लॉस क्षति के लिए इन्होंने लॉन्च किया अपना राहत कोष, इनको आप जरूर याद रखिएगा। उसके बाद किस टाइगर रिजर्व को अभी कोयम्बटूर जंबो ट्रेल के नाम से जाना जाता है? जंबो ट्रेल जो लॉन्च किया गया तो भाई साहब अन्नामलई, तो अन्नामलई टाइगर रिजर्व जिसको एटीआर बोलते हैं, अन्नामलई टाइगर रिजर्व को अभी जंबो ट्रेल के लिए घोषित किया गया।
उसके बाद बोला गया हाल ही बताइए कौन सी कंट्री है जिसने अपना जो एज बढ़ा दिया किसके लिए, तो खास करके वोटिंग के लिए एज जो 18 साल था उसको घटाकर अब 16 साल भी करने को तैयार, तो वह है न्यूजीलैंड, ठीक है। चलिए, तो ये सारी सेशन आज की कैसी रही ये मैं आपको रोज इसलिए बता देता हूं कि जो भी नई नई घटनाएं घटती है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ये सारी चीजों के बारे में आपको जानकारी मिलनी चाहिए, ठीक है। इसलिए मैं आपको रोज इसका क्या करा देता हूँ, रिवीजन करा देता हूँ। और रिवीजन मैं इसलिए करा देता हूं कि बताइए अभी ग्लोबल शील्ड जो समूह है अभी किस देश ने अभी 27वें नंबर का जलवायु परिवर्तन ग्लोबल शील्ड लाया, तो वो G twenty, sorry G twenty कहते हैं, जी सेवन। और जी सेवन अभी कहां पर हो रहा है, इजिप्ट में। इजिप्ट में इसका जी का जी जी सेवन कहते हैं, इसमें सॉरी सॉरी जी सेवन भी नहीं है, कोप ट्वेंटी सेवन है। यहाँ पर जी सेवन भी नहीं है, जी ट्वेंटी भी नहीं है, सीओपी ट्वेंटी सेवन है, कोप ट्वेंटी सेवन, जिसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है, इजिप्ट में। यहाँ ऑप्शन में एक कोप नहीं है तो इसलिए इसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है, इजिप्ट में। तो चलिए आज का सेशन कैसा रहा बिल्कुल बताइएगा। तो आज हम लोग इतना ही रहने देते हैं, ठीक है, ठीक है। हाँ जी मीना जी, सभी लोग एक बार सेशन को जरूर लाइक करिएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं ना एक बार सेशन को जरूर लाइक करिएगा। कंप्यूटर की भी लेक्चर रहती रहती है, उसके बाद राम सर का सामान्य प्रबंधन, हिंदी का भी लेक्चर आपका रहता है, उसके बाद नवंबर से टारगेट बैच जो हमारा ये भी है, और इसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहिएगा। तो आज का सेशन कैसा रहा एक बार सभी लोग लाइक जरूर करते जाइएगा। और देखिए डेली मैंने क्या बोला, current affairs एक जुनून है जो आपका कभी हटेगा नहीं, डेली हम उसको लेके चलेंगे, बिल्कुल आप लोग तैयार रहेगा, ठीक है। तो आज की क्लास कैसी रही हम लोग बताइएगा। तो आज हम लोग इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।